पाहुल गांधी की सदिस्तिता रद होने को लेकर कॉंगर्स का सत्याग्रह आंदोलन ज्वारी है श्वाहिद श्वाहिद स्मारक पार कॉंगर्स सेवा दल ने किया है सत्याग्रह आंदोलन सेवा दल के कारेकर्टाव ने हातों में पोस्ट कार्ड लेकर आंदोलन किया पोस्ट कार्ड के माध्यम से प्रधान मंत्री नरेद्र मोधी से पूछे पांच सवाल आंदोलन में कॉंग्रस प्रोदेश अध्यक्ष, ब्रजलाल खाबरी और सेवा दल अध्यक्ष प्रमोध पांडे शामिल होए हैं लगतार कॉंग्रस की तरफ से विरोध जताया जा रहा है और इसी क्रम में ये बड़ी खबार क्योंकि अब आंदोलन किया जा रहा है कारकरताओं ने हातों में पोस्ट कार्ड लेकर आंदोलन किया है शहीद इसमारक पर कॉंग्रस सेवा दल ने सत्याग्रह आंदोलन किया और तस्वीरे हम आपको लगातार दिखा रहे हैं शहीद इसमारक पर कॉंग्रस सेवा दल ने सत्याग्रह किया जहां तमाम विश्यों को लेकर सरकार को घेरने का प्रयास संदीप देखिए जिस तरह से राहूल गांधी की सदिस्ता रद की गई अब उसको लेकर आकर्मक रूप में कॉंग्रिस दिखाई दे रही है सत्या ग्रह कर रही है क्या कुछ जान करें आपके पास देखिए बिल्कुल मिशित तोर पे अगर जिस तरीके से राहूल गांधी की सदिस्ता रद होती है उसके बाद कांग्रेश का अंदोलन जो है वो सुरू हो जाता है लगातार अगर बात करते हैं कांग्रेस कड़कों पे उतर रही है और अपनी बातों के लिए लगातार जो है सेवा दल के कारिकरता है अपने हाथों में पोस्टर कार्ड ली हुए हैं और उस पोस्टर कार्ड के माद्यम से यह बताने का प्रयास किया रहा है जिनमें पांच सवालों का उन्होंने जिक्र किया है वो सबसे पहले सवाल है अडानी से कि अडानी को ले करके कि दोस्ती को ले करके सवाल किये गए है इसके साथ राहुल जी की सुदस्ता रद्ध होने की बात कही गई है इसके साथ अगर बात करें तो बड़ती महंगाई को यह पाँच सवाल हैं जो सवालों को लेखर जारी किया है और पोश्टर कार्ट के माद्यम से मोदी को पत्र लिखा गया है कि आकर हम लोग धन्ना प्रदूत कर रहे हैं और राखुल गांदी की पड़र्शन रद्ध होने पे लेकर के इन पांचों सवाल को करके लगातार जो है कॉंग्रेस जो है अब अंदोलन पे कारे रहत है यानि कि आने वाली 29 तारीक को एक बार फिर जो है भोगरताल जैसा बड़ा अंदोलन देखने को मिल सकता है जी ठीक है बहुत शुक्र तमाम जानकारी करें संदी